हिंदु धर्म में कहते हैं कि ब्रह्माजी जन्म देने वाले, विष्णु पालने वाले और शेव वापस ले जाने वाले देवता हैं भगवान विष्णु तो जगत की पालने हार हैं वे सब ही के दुख दूर कर उनको श्रेश्ट जीवन का बरदान देते हैं जीवन में किसी भी तरह का संकत हो या धर्ती पर किसी भी तरह का संकत खड़ा हो गया हो तो विष्णु ही उसका समधान खोच कर उसे हल करते हैं भगवान विष्णु ने ही नरसी से हवतार लेकर एक और जहां अपने बग प्रहलात को बचाया था वहीं करूर हिरने कश्यप उसे प्रजा को मुक्ती दिलाई थी उसे तरह वराहवतार लेकर उन्होंने महाभ्यंकर हिरने आक्ष का वद करके देव, मानव और अन्य सभी को भई मुक्त किया था उन्होंने ही महाभ्य और मायावी राजा बले से देवताओं की रक्ष की थी इसी तरह श्रीहरी विष्णु ने कुछ ऐसे कारी किये थे जिनको जन कल्यान के लिए किया गया चल कहा गया यदि वियासा नहीं करते तो कई देवी और देवताओं की जान संकट में होती तो आओ जानते हैं श्रीहरी विष्णु द्वारा जनहित ने किये गया पाच चल भसमासुर के साथ चल भसमासुर का नाम सुनकर सभी को उसकी कथा याधि हो आई होगी भसमासुर के कारण भगवान शंकर की जान संकट में आ गई थी हलाकि भसमासुर का नाम कुछ और था लेकिन भसम करने का वरदान प्राप्त करने के कारण उसका नाम भसमासुर पढ़ गया भसमासुर एक महापापी असुर था उसने अपनी शक्ति बढ़ाने के लिए भगवान शंकर की घोर तपस्या की और उनसे अमर होने का वर्दान मांगा लेकिन भगवान शंकर ने कहा कि तुम कुछ और मांग लो तब भसमासु ने वर्दान मांगा कि मैं जिसके भी सिर पर हाथ रखो वेह वस्म हो जाए भगवान शंकर ने कहा तथास्तु भसमासु ने इस वर्दान के मिलते ही कहा भगवन क्यों ने इस वर्दान की शक्ति को पर रख लिया जाए तब वस्वयम शिव जी के सिर पर हाथ रखने के लिए दोड़ा शिव जी भी वहां से भागे और विश्णु जी की शरण में छुप गए तब विश्णु जी ने एक सुन्दर स्त्री का रूप धारन कर भसमासुर को आकरशित किया भसमासुर शिव को भूल कर सुन्दर स्त्री के मुहपाश में बंद गया मोहिनी स्त्री रूपी विश्णु ने भसमासुर को खोद के साथ न्रति करने के लिए प्रेड़त किया भसमासुर तुरंध ही मान गया न्रति करते समय भसमासुर मोहिनी की ही तरह न्रति करने लगा और उचित मौका देखकर विश्णुजी ने अपने सिर पर हाथ रखा शक्ती और काम के नशे में चोर भसमासुर ने जिसकी नकल की और भसमासुर अपने ही प्रापवर्दान से बस्म हो गया धर्म ग्रन्त अनुसार भसमासुर से बचने के लिए बगवान शंकर वहां से भाग गए उनके पीछे भसमासुर भी भागने लगा भागती भागते श्रीव जी एक पहाडी के पास रुके और फिर उन्होंने इस पहाडी में अपने त्रिशूल से एक गुफा बनाई और वे फिर उसी गुफा में छिप गए बाद में विश्णू जी ने आकर उनकी जान बचाई माना जाता है कि बहे गुफा जमू से 150 किलोमीटर दूर त्रिकुचा की पहाडियों पर है इन खूबसुरत पहाडियों को देख में से ही मन शान्त हो जाता है इस गुफा में हर दिन सैक्रों की तादाद में शिव भक्त शिव की आरादना करते हैं व्रिंदा के साथ छल श्रीमद्मदेवी भागवत पुराण अनुसार जलंधर असुर शिव का अंश्था लेकिन उसे इसका पता नहीं था जलंधर बहुत ही शक्ति शाली असुर था इंद्र को पराजित कर जलंधर तीनों लोकों का स्वामी बन बैठा था यम्राज भी उससे डरती थे श्रीमद्मदेवी भागवत पुराण अनुसार एक बार भगवान श्रीव ने अपना तेज समुद्र में फ्यांटिया तथा इससे जलंधर उत्पन हुआ माना जाता है कि जलंधर में अपार शक्ती थी और उसकी शक्ती का कारण थी उसकी पत्नी व्रिंदा व्रिंदा की पतिवरद धर्म के कारण सभी देवी देवता मिलकर भी जलंधर को पराजित नहीं कर पा रही थे जलंधर को इससे अपने शक्तिशाली होने का अभिमान हो गया और वेह वरिंदा के पतिवरद धर्म की अभिलना करके देवताओं के विरूदिकारे कर उनकी स्त्रियों को सताने लगा जलंधर को मालुम था कि ब्रहांड में सबसे शक्ति शाली कोई है तो वे हैं देवों के देव महादेव जलंधर ने कोद को सवरशप्ति मान रूप में स्थापित करने के लिए क्रमश पहले इंद्र को परास्त किया और त्रिलो का धित्ति बन गया इसके बाद उसने विष्णु लोग पर आक्रमण किया जलंधर ने विष्णु को परास्त कर देवी लक्ष्मी को विष्णु से छीन लेनी की योजना बनाई इसके चलते उसने बैकुंट पर आक्रमण कर दिया लेकिन देवी लक्ष्मी ने जलंधर से कहा कि हम दोनों ही चलस इसलिए हम भाई बहन हैं। अंत में देवताओं ने मिलकर योचना बनाई और भगवान विष्णु जलंधर का वेश धारन करके व्रिंदा के पहुँच गए। लक्षमी से भी अधिक प्रे मानते हैं। भारत के पंजाब रांत में वर्तमान जालंधर नगर जलंधर के नाम पर ही है। जालंधर में आज भी असराज जलंधर की पत्मी देवी व्रिंदा का मंदिर मोहला कोड किष्णचंद में स्थित है। मान देता है कि यहां एक प्राचीन गुपा थी जो सीधी हरिद्वार तक जाती थी। माना जाता है कि प्राचीन काल में इस नगर के आसपास 12 तालाब हुआ करती थी। नगर में जाने के लिए नावक का सहारा लेना पड़ता था मोहिनी बनकर किया सुरों के साथ छल जब इन्र डैतियों की राजा बले से युद में हार गए। तब घताश और निराश हुए देवता ब्रह्मा जी को साथ लेकर श्रीहरी विष्णों के आश्रय में गए और उनसे अपना स्वर्गलोग वापस पाने के लिए प्रात्ना करने लगे। श्रीहरी ने कहा कि आप सभी देवता गंडैतियों से सुलाय कर लें और उनका ऐसा ही योग पाकर मदांचल को मथानी तथा वासु किना को रसी बना कर क्षीर सागर का मन्थन करें। समुद्र मन्थन से जो अम्रित क्राप्थ होगा उसे पिलाकर में आप सभी देवताओं को अजरमर कर दूंगा ततपशात ही देवता गयतियों का विनाशकर की पुनाई स्वर्ग का आधे पते पास सकेंगे। देवताओं की राजा इंडरेटियों की राजा बली के पास गय और उनके समक्ष समुधर मंथन का प्रस्ताव रखा और अमरित की बात बताई अम्रित के लालच में आकर दैते ने देवताओं का साथ देने का वचन दिया देवताओं और दैते उन्हें अपनी पूरी शक्ति लगा कर मतरांचल परवत को उठा कर समुद्र तच पर लेकर जाने की चैस्टा की लेकिन नहीं उठा पाए तब श्री हरे ने उसे उठा कर समुद्र में रख लिया मतरांचल को मतानी एवं वासुकि नाकी रसी बनाकर समुद्र मन्थन का शुब कारे आरंभ हुआ श्री विश्णो की नजर मतानी पर पड़ी जो की अंदर की और धन्स्ती चली जा रही थी यह देकर उन्होंने स्वयम का शप बनाकर अपनी पीट पर मतरांचल परवत को रख लिया ततपश्याद समुद्र मन्थन से लक्षमी, कौस्तुब, पारिजाद, सुरा, धन्वंतर, चंद्रमा, उश्पक, एरावत, पाचजय, शंक, रंभा, कामधेनु, उच्छाहेश्रवा और अंट में अम्रित कुम्भ निकले जिसे लेकर धन्वंतरी जी आए उनकी हाथों से अम्रित खलश छीन कर धैत्य भागने लगे ताकि देवताओं से पूर्व अम्रित पान करके वे अमर हो जाएं धैत्यों के बीच खलश के लिए छगला शुरू हो गया और देवता हाताश खड़े थे श्री विष्णु अति सुन्दर नारी का रूप धारन करके देवता और दैत्यों के बीच पहुँच गए और उन्होंने अमरित को समान रूप से बाटने का प्रस्ताव रखा दैत्यों ने मोहिद होकर अमरित का खलश श्री विष्णु को सौप दिया मोहिदी रूप धारी विष्णु ने कहा कि मैं जैसे भी विभाजन का कारे करूँ चाहे वहुचित हूँ या अनुचित तुम लोग बीच में बाधा उत्पन न करने का वचन दो तभी मैं इस काम को करूँगी सभी ने मोहिदी रूप भगवान की बात मान ली देवता और दैत्य अलग अलग पंक्तियों में बैट गए मोहिदी रूप धारन करके विष्णु ने चल से सारा अमरित देवताओं को पिला दिया लेकिन इस से दैत्यों में भारी आकरोश फैल गया असुराजबली के साथ छल असुरों की राजाबली की चर्चा पुराणों में बहुत होती है वहाँ अपार शक्तियों का स्वामी लेकिन धर्मात्मा था दान पोन्य करने में वे कभी पीछे नहीं रहता था उसकी सबसे बड़ी खामी ये थी कि उसे अपने शक्तियों पर घहमन्ट था और वेह खोद को ईश्वर के समकक्ष मानता था और वेह देवताओं का घोर विरोधी था कशप रेषी की पत्नी दिती के दो प्रमों पुत्र हिरने कशप और हिरनाक्ष थे हिरन एकश्यप के चार पुत्र थे अनुहलाद, हलाद, भथ प्रालाद और सनाहलाद प्रालाद के कुल में विरोचन के पुत्र राजा बली का जन्म हुआ राजा बली का राजी संपून दक्षिन भारत में था उन्होंने महाबली पुरम को अपनी राजदानी बनाया था आज भी केरल में उन्म का पर राजा बली की याद में ही मनाया जाता है राजा बली ने विश्व विजय के सोचकर अश्वमेंध यगे किया और इस यगे के चलते उसकी प्रसिधी चारों और फैले लगी अगनी होत्र सहीद उसने 98 यगे संपन कराए थे और इस तरह उसके राजजी और शक्ति का विस्तार होता ही जा रहा था तब उसने इंडर के राजजे पर चढ़ाई करने की सोची इस तरह राजाबली ने 99 विल्डगी की घोशना की और सभी राज्यों और नगरवासियों को निमंत्रण भेजा देवताओं की और गंधर्व और यक्ष होते थे तो दैतियों की और दानव और राक्षस अन्तिमपार हीरन एक्षपु के पुत्र प्रहलाद और उनके पुत्र राजाबली के साथ इंडर का युद्वा और देवता हार गय तब संपून जम्बूद वीपु पर असुरों का राज हो गया तब लेना पढ़ा वामन अवतार वामन रियाशिक का शप्त था उनकी पत्मी अजिति के पुत्र थे वे आदित्यों में बारवे थे ऐसी माननेता है कि वे इंडर की छोटे भाई थे और राजाबली के सोतेले भाई विश्णु ने एसी रूप में जन्म लिया था देवता बली को नश्ट करने में असमर्थ थे बली ने देवताओं को यग्य करने जितनी भूमी ही दे रखी थी तब सभी देवता विश्णु की शरण में गए विश्णु ने कहा कि विभी यानी बली भी उनका भक्त है फिर भी वे कोई योगती सोचेंगे तब विश्ण ने उन्हें देखते ही बली से कहा कि वे विश्णु हैं मुझसे पूछ है बिना कोई भी वस्तु ने दान मत करना लेकिन बली ने शुकराचारे की बात नहीं सुनी और वामन के दान मांगने पर उनको तीन पग भूमी दान में दे दी जब जल छोड़ कर सब दान कर दिया तब ब्रह्मन वेश में वामन भगवान ने अपना विरात रूप दिखा दिया भगवान ने एक पग में भूमंडल नाप लिया दूसरे में स्वर्क और तीसरे के लिए बली से पूछा कि तीसरा पक कहां रखरू पूछने पर बली ने मुस्करा कर कहा इसमें तो कमी आपक यही संसार बनाने की हुई मैं क्या करू भगवान अब तो मेरा सिर ही बचा है इस प्रकार विश्णू ने उसके सिर पर तीसरा पैर रख दिया उसकी भक्ति से प्रसंद होकर विश्णू ने उसे पाताल में रसातल का कलीव के अंत्रक राजा बने रहने का वर्दान दे दि जिए कि मेरा सामराजिर शत्रूओं की प्रपंचों से बचा रहे और आप मेरे साथ रहें अपने बक्त के अनुरोद पर भगवान विश्णू ने राजा बली के निवास में रहने का संकल्प लिया पाताल पूरी में राजा बली की राज में आच्छो प्रहर भगवान वि यवस्था संचालित करता है। माता पार्वती के साथ छल माना जाता है कि बद्रिनात गाम कभी भगवान श्रिव और पार्वती का विश्राम स्थान हुआ करता था। एक दिन श्रिव विश्णो बालक का रूप धारन का जोर जोर से रोने लगे। उनकी रुदन को सुनकर माता पार्वती को बड़ी पीड़ा हुई। वे सोचने लगी कि इस बीहरवन में ये कौन बालक रो रहा है। ये हया कहा से। और इसकी माता कहा है। यही सब सोचकर मात को बालक पर दया आ गई। तब वे उस बालक को लेकर अपने घर पहुँची। श्रिव जी तुरंत ही समझ गये कि ये कोई विश्णो की लिल्ला है। उन्होंने पार्वती से इस बालक को घर से बाहर छोड़ दीने का आगरे किया और कहा कि वे हपनी आप ही कुछ देर रो पर चली गए। भगवान विश्णो को इसी पल का इंदजार था। इन्होंने उठकर घर का दर्वाजा बंद कर दिया। भगवान शिव और पार्वती जब घर लोटे तो द्वार अंदर से बंद था। इन्होंने जब बालक से द्वार खुलने के लिए कहा तब अदर से भगवान विश्णो ने कहा कि अब आप भूल चाहिए भगवन ये स्थान मुझे बहुत पसंद आ गया है। मुझे यहीं विश्राम करने रीजिये। अब आप यहां से के दारनात जाएं। तब से लेकर आज तक बद्रिनात यहां पर अपने भगतों को दर्शन दे रहे ह और भरगवान शिव के दानात में। कर दो